नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। पिछले एक साल से जारी रूस और यूक्रेन के युद्ध को विराम लगा है, यानी कि पुतिन ने युद्ध विराम का ऐलान कर दिया है, लेकिन ये युद्ध विराम सिर्फ दो दिनों के लिए है। छः और सात जनवरी को रूस की सेना यूक्रेन पे किसी भी तरह का हमला नहीं करेगी। ये सीज फायर ईसाई धर्म गुरु पेट्रिआर्क किरिल की अपील के बाद लिया गया है। आपको बता दें कि पुतिन ने बातचीत का भी संकेत दिया है कि वो यूक्रेन के साथ वार्ता के लिए तैयार है, शर्त भी रख दी है। क्या है ये शर्त और रूस यूक्रेन का युद्ध किस ओर जा रहा है, कब थमेगा? जानकारी के मुताबिक गुरुवार को क्रेमलिन ने कहा कि पुतिन ने तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगन से कहा कि अगर यूक्रेन मास्को के कब्जे वाले क्षेत्रों को स्वीकार कर लेता है तो वो बातचीत के लिए तैयार है। बयान के अनुसार पुतिन ने एक बार फिर गंभीर चर्चा के लिए रूस की तरफ से खुलेपन का इशारा किया है। रूसी सैनिकों ने बड़े स्तर पर पूर्वी और दक्षिणी यूक्रेन के हिस्से पर कब्जा कर लिया है। क्रेमलिन की ओर से दावा किया गया है कि दोनेत्स्क, लुगांस्क, झापोरिजिया और खेरसान क्षेत्रों को पूरी तरह नियंत्रित न करने के बावजूद उसका कब्जा है। रूसी पक्ष ने पश्चिमी देशों की विनाशकारी भूमिका, सैन्य उपकरणों से कीव शासन को तैयार करना, जानकारी और लक्ष्यों की जानकारी देने की बात पे ऑब्जेक्शन किया है कि किस तरीके से पश्चिम उसकी मदद कर रहा है। संयुक्त राष्ट्र की तरफ से कराए गए अनाज के समझौते पर भी चर्चा हुई है। खास बात यह कि काला सागर में बड़े पैमाने पर ड्रोन हमला होने के बाद अक्टूबर में रूस डील से पीछे हट गया था। हालांकि कुछ दिनों बाद ही डील में वापसी की, लेकिन अधिकारियों ने रूसी उत्पादों पर प्रतिबंध लगाए जाने की शिकायत की थी। इस तरीके से रूस ने ये शर्त रखी है कि जिन इलाकों पे उसका कब्जा हो चुका है उसको यूक्रेन मान ले, तब वार्ता हो सकती है। लेकिन दूसरी तरफ ये भी खबरें आ रही है कि जेलेंस्की किसी भी सूरत में उसका कब्जा नहीं मानेंगे, क्योंकि उसी कब्जे को लेकर के, उसी संघर्ष वाली ज़मीन को लेकर के दोनों में लड़ाई शुरू हुई। ये बात अलग है कि जो मूल सवाल है या आप कह सकते हैं झगड़े की जड़ है, वो यूक्रेन का पश्चिम की तरफ जाना और नाटो की सदस्यता के लिए प्रयास करना। रूस को ये कतई गंवारा नहीं कि पश्चिम उसके बॉर्डर पर आकर के जम जाए। यूक्रेन और रूस का बॉर्डर मिल रहा है, बेलारूस और ये सब जुड़े हुए हैं आपस में। पुतिन की चिंता ये है कि पश्चिम ने धीरे-धीरे जो समझौता हुआ था उसका उल्लंघन किया है और वो पूर्वी यूरोप की तरफ अपना वर्चस्व चाहता है। यूक्रेन को नाटो में शामिल करके रूस की सीमा पर आकर के जम जाना चाहता है। अपनी सुरक्षा के डर से कहिए या आशंका से उन्होंने यूक्रेन के साथ ये जंग छेड़ी, लेकिन अब ये जंग महंगी पड़ रही है पुतिन को भी और जेलेंस्की को भी। पश्चिम यूक्रेन की मदद कर रहा है और साथ ही युद्ध की आग में अपना हाथ भी सेक रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई बार पुतिन से और जेलेंस्की से इसको लेकर के बात कर चुके हैं और स्पष्ट कर चुके हैं कि किसी भी समस्या का समाधान युद्ध नहीं है। ये दौर युद्ध का नहीं, बातचीत और डिप्लोमेसी से समस्या के समाधान का है। देखते हैं कि इस युद्ध विराम के बाद दोनों में कुछ बात बनती है या 24 फरवरी 2022 से शुरू ये जंग जारी रहती है, जो कि दुनिया के लिए संकट बनती जा रही है। रही न बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.
inkhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।